Hello my dear students, welcome to Taran Sir Classes. आज आपके लिए लेकर आया हूँ The BOND OF LOVE के कुछ बहुत ही important hots MCQs, short and long question की एक ही वीडियो, और यहाँ पर आपके साथ डिस्कस करूँगा द वेरी फर्स्ट क्वेश्चन। और ये भी कहूँगा आप मुझे मेरी दूसरी चैनल तरन सर व्लॉग्स पर भी फॉलो कर सकते हैं जो कि यूट्यूब पर ही है, और इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इस चैप्टर की एक्सप्लेनेशन की वीडियो भी मिलेगी। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, where can you find a sloth bear? Sloth bear आपको कहाँ पर मिल सकता है? तो ऑप्शंस हैं tropical rain forest, evergreen forest, Amazon forest या फिर नन ऑफ these. तो स्लॉथ बियर के बारे में ऑलरेडी आपको बता सकता हूँ, ऐसा बियर होता है जिसकी जो स्किन है थोड़ी सी रफ होती है और थोड़े से सुस्त भी होते हैं, लेजी होते हैं। तो ये मिलेंगे आपको ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में। तो राइट आंसर है ऑप्शन ए। यहाँ पर आप चलते हैं क्वेश्चन टू के लिए। Why did the narrator feel the sloth bear to be a poor beast? अब क्या रीजन है कि वो उसको पुअर बीस्ट कहकर पुकारता है नरेटर? तो ऑप्शन आपके सामने है और on the basis of the option what do you think the right answer will be? So it was physically handicapped और it was injured badly और it was starving. Starving का मतलब होता है कि बहुत भूखा था और शायद भूख की वजह से मरने ही वाला था, या फिर ये कहें it was shot dead by one of his companions, यानी नरेटर के एक कंपेनियन ने इसको मार दिया था for no reasons, without any reason. तो यहाँ पर जो राइट आंसर जाएगा पुअर बीस्ट के लिए वो ऑफ कोर्स हम कहेंगे ऑप्शन डी ही रहेगा, because D में हमें एग्जैक्ट आंसर मिलता है कि इसके जो नरेटर का एक साथी था उसने बिना किसी रीजन के इसको गोली मार दी थी। अब चलते हैं क्वेश्चन थ्री के लिए। The meaning of Bruno still floundering about on his stumps. अब इस पूरी लाइन का मतलब अगर आप, अगर मैं मीनिंग बता दूँगा तो आपको सारा मीनिंग भी क्लियर हो जाएगा। तो इस पूरे फ्रेज का मीनिंग आप बताइए क्या हो सकता है। तो ऑप्शंस हैं Bruno had difficulty in walking, Bruno was walking very fast, Bruno was happily jumping on his legs और ब्रूनो वाज वॉकिंग ब्रिस्कली। तो यहाँ पर हम कहेंगे इसका एग्जैक्ट आंसर है वो है Bruno had difficulty in walking, उसको चलने में थोड़ी दिक्कत हो रही थी। उसका रीज़न आप जान ही सकते हैं क्योंकि कई बार क्या होता है ब्रूनो ने एक नहीं दो दो बार ऐसा किया। जैसे पहले एक बार वो जो सोडियम कार्बोनेट है उसके बाद फिर से एक बार उसने कुछ ऐसा पी लिया जिसकी वजह से जो ऑयल कह सकते हैं जो गाड़ी का, तो प्रॉब्लम उसको हो गई थी बार बार। So what food did Bruno eat and drink, कौन सा फूड वो ब्रूनो खाया करता था। तो ऑप्शंस के बेसिस पे यहाँ आपको मैच करना एग्जैक्ट आंसर क्या हो सकता है। और यहाँ पर नीचे कुछ कोड्स भी गिवन है, जैसे option A B C D है। तो यहाँ पर आपको ए बी सी और डी, अब बताइए कौन कौन से ऑप्शन मैच करते हैं और कौन सा राइट हो सकता है। तो यहाँ पर हम कहेंगे जिसमें सारे के सारे ऑप्शन आ जाएं, जैसे porridge, yes of course, milk, butter milk, curry and rice और एरेटेड वाटर, सोडा वाटर भी और अल्कोहल, सब कुछ वो खा पी लेता था। तो यहाँ पर राइट आंसर जाएगा ऑप्शन डी।
Now we move to question number five. Bruno drank nearly a gallon of. Bruno ने क्या पी लिया था एक गैलन ऑफ? तो ऑप्शन है engine oil, kerosene oil, beer या फिर मिल्क। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो यस ऑफ कोर्स यहाँ पर राइट आंसर है ब्रूनो ने ड्रिंक कर लिया था एक gallon of engine oil. Option A right answer है। आप चलते हैं क्वेश्चन सिक्स के लिए। What is the meaning of the word prostrate? Prostrate word का मीनिंग आपको बताना है। तो यहाँ पर प्रोस्ट्रेट का मीनिंग जो है वही इसका आंसर भी है, so I can't tell but you can see the option here. तो प्रोस्ट्रेट का मतलब है यहाँ पर फ्लैट लीड जाना ग्राउंड पर विद फेस डाउनवर्ड्स, और ये कहेंगे ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर है कि जैसे ब्रूनो प्रोस्ट्रेट कह सकते हैं उसके लिए वर्ड यूज़ किया गया है, या उसकी जो मदर के लिए जब उसको गोली लगी थी तो उसके लिए भी हम कह सकते हैं फेस डाउनवर्ड्स था। ऑप्शन सेवन है question seven, Baba is a Hindustani word, जिसका मतलब है, बाबा का मतलब क्या है यहाँ पर? तो बाबा वर्ड का मतलब होता है yes of course that is a small boy. Option D यहाँ पर राइट आंसर है। अब चलते हैं शॉर्ट क्वेश्चन की तरफ। Bruno could eat and drink everything justify, कि ब्रूनो जो है सब कुछ खा पी लेता था, इस स्टेटमेंट को आप कैसे जस्टिफाई करेंगे? तो यहाँ पर राइट आंसर जाता है कि देखिए initially Bruno use to drink milk from a bottle. शुरू शुरू में वो बॉटल की हेल्प से ड्रिंक यानी मिल्क जो है पिया करता था, बट जैसे ही वो बड़ा हुआ he started eating and drinking everything, सब कुछ वो खा भी लेता था और पी भी लेता था। And he ate porridge from the ingredients such as vegetables, fruits, nuts, meats, curry, rice, bread, eggs, chocolates, sweets, pudding और आइसक्रीम। ये सारी चीज़ें जो है वो खाया करता था। And he drank milk, tea, coffee, lime juice, aerated water, buttermilk, beer, liquor etcetera. And one once he drank one gallon of old engine oil, और एक बार तो उसने इंजन ऑयल जो पुराना होता है वो भी पी लिया था। तो इससे देखते हैं कि ब्रूनो को कुछ भी चीज़ खाने में कोई डिफ़िकल्टी नहीं थी, और ऐसा भी नहीं था कि उसे इन चीज़ों में टेस्ट नहीं आता था, तो ऑफकोर्स उसे टेस्ट आता था तो वो सब कुछ खा भी लेता था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, how was Bruno treated after he had eaten poison? जब उसने पॉइजन खा लिया था तो उसको कैसे ट्रीट किया गया? तो Bruno had eaten barium carbonate, which was in fact barium carbonate है, सोडियम नहीं है, मैंने शायद ऐसा बोला, बेरियम कार्बोनेट है, which was kept for rats and mice and he was paralysed. उसकी वजह से पैरालाइज हो जाता है। The author took him to the veterinary doctor, doctor उसके जो है जानवरों के डॉक्टर के पास लेके जाया जाता है, and he was given two injections. अब देखो यहाँ पर आपको नोट करना है, टू इंजेक्शंस उसको दिए गए, किसके? एंटीडोट्स के, to make the poison ineffective, ताकि उस जहर का असर कम हो जाए जो उसने पी लिया था। Now we move to question number ten, why was Baba sent to zoo? अब क्या रीजन था उसको जू में वापस भेजा गया? और was Bruno a loving and playful pet? Yes, तो ऑफ कोर्स यहाँ पर ये क्वेश्चन थोड़े से सिमिलर हैं, इसलिए मैंने इसको आपके लिए इसी में और करके दे दिया है कि उसकी वजह से क्या रीजन था कि जू में उसको भेजना पड़ा।
तो यहाँ आंसर है Baba had become very big in size, बहुत ज़्यादा उसका साइज बड़ा हो चुका था। It was difficult to manage him, और उसको मैनेज करना बहुत डिफिकल्ट था, प्रॉब्लम होती थी। Then he had to be chain most of the time because the tenants children were frightened of him, क्योंकि जो मकान मालिक के बच्चे या किराएदारों के बच्चे जो हैं, मकान मालिक तो चलो खुद ही थे, किराएदारों के जो बच्चे हैं वो डरा करते थे। और जो ऑथर का बेटा है और फ्रेंड्स, यानी ऑथर का फ्रेंड और हिम, उसने खुद जो है एडवाइस किया अपनी वाइफ को ताकि बाबा को मैसूर के जू में छोड़ दिया जाए। तो आफ्टर सम वीक्स, यानी कहेंगे ऑलमोस्ट एक महीने के बाद जो ऑथर की वाइफ है वो कंसेंट करती है, एग्री करती है। And the zoo authorities sent a cage and Baba was sent to the zoo. तो फिर इसको जू में भेज दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what arrangements were made at author's house for Baba. अब जब एक बार फिर से उसको वापस लेकर आते हैं तो क्या अरेंजमेंट किए गए थे ताकि उसको घर पे रखा जा सके। जैसे कि नरेटर की वाइफ बहुत परेशान थी, वो मिस कर रही थी बाबा को बहुत ज़्यादा, तो उसके लिए अब क्या तैयारियां की गई हैं। एक आइलैंड बनाया जाता है of about 20 feet by 15 feet was made. ये होता है 20 फीट चौड़ाई हो गई और 15 फीट जो है उसकी लंबाई हो गई। इतना बड़ा एक आइलैंड सा बना दिया गया। It was surrounded by a dry pit और moat which was 6 feet wide and 7 feet deep. अब यहाँ पर ये चीज़ आपको देखनी है, जैसे आपने जू में कभी जाते हैं देखा होगा जहाँ बड़े जानवरों को रखा जाता है तो उनके चारों तरफ जो है गड्ढा सा होता है ताकि वो कूद के इधर ना आ पाएँ और अपनी ही उस जगह पे रहें। और साथ में एक वुडन बॉक्स रखा गया उस आइलैंड पे ताकि बाबा जो है वहाँ पर सो पाए रात के वक्त। And straw was placed inside to keep him warm, और कुछ घास फूस रख दी गई ताकि उसको थोड़ी वार्मथ फील हो, हीट फील हो। And his baby the gnarled stump along with his gun. अब जैसे ना उसकी, अ, क्या होता था, एक लकड़ी का टुकड़ा सा था, उसको बेबी मान के चलता था और उसकी गन जो है वो भी एक लकड़ी का टुकड़ा था, जैसे हाँ, अ, उसको रखता था। और एक piece of bamboo they were put for, uh, him to play with, ताकि वो उनके साथ खेल सके। अब ओरिजिनल बेबी तो दे नहीं सके उसको खेलने के लिए, तो एक इस तरह एक जैसे पेड़ का कटा हुआ टुकड़ा होता है बहुत मोटा सा जो है वो दिया गया और गन के तौर पे एक पीस ऑफ बैम्बू पकड़ा दिया गया ताकि वो उनके साथ खेल सके। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 12 के लिए। How can you see that Bruno was quite playful by nature? कैसे कह सकते हैं आपकी प्लेफुल था नेचर से? तो Bruno was quite playful by nature, he could do a few tricks also. अब देखो यहाँ पर वो आपको आंसर मिल जाएगा। When he was asked Baba box, मतलब बॉक्सिंग की तरह वो बॉक्स किया करता था। He started boxing with anybody who was near him, and when someone gave him a stick and said Baba hold gun, he pointed the stick at him. So he had concealed a stump of wood in his straw bed, and when he was asked Baba where is baby, he immediately produced and cradled that piece wood. और फिर वो उसको प्रोड्यूस करके ले आते, यानी सामने शो कर देता था कि देखो ये है बेबी।
और ये खास बात थी उसकी कि उसका टाइम पास बहुत अच्छा हो जाता था और इससे पता लगता है वो प्लेफुल था बहुत। अब चलते हैं क्वेश्चन थर्टीन के लिए। How did Bruno become very special after he return from Mysore zoo? तो ऐसी क्या वजह थी जो काफ़ी स्पेशल बन जाता है जब उसको वापसी लेकर आते हैं मैसूर जू से? क्वेश्चन नंबर थर्टीन में हमें बताना है कि जो ऑथर की वाइफ है, she wanted to make Bruno feel at home and they made a special island for him. इसके बारे में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि एक आइलैंड बनाया गया था। She would sit there for hours and Bruno would sit in her lap. तो ब्रूनो उनकी गोद में बैठ जाता था। Thus he became special after his return from the Mysore zoo. तो मैसूर जू से वापस लाने के बाद, मैसूर के चिड़ियाघर से वापस लाने के बाद वो स्पेशल हो जाता है। अब चलते हैं क्वेश्चन फोर्टीन के लिए। How did author's wife and Bruno react after they met at Mysore zoo? अब देखो, जब ऑथर अपनी वाइफ को वहां पर लेकर जाता है तो ऑथर की जो वाइफ है वो कैसे रिएक्ट करती है, ब्रूनो कैसे रिएक्ट करता है जब वो एक दूसरे को काफ़ी टाइम के बाद देखते हैं। The author's wife went to see Bruno at the zoo in Mysore and when she was a few, uh, few yards, यानी कुछ यार्ड्स जो हैं दूर आंगन खड़ी थी, uh, उसके पिंजरे से काफ़ी दूर, तो उसने पहचान लिया। तो बाबा हाउल्ड विद हैप्पीनेस, एकदम से जैसे उसकी आवाज़ आती है घुर घुर्राने वाली, तो एकदम से खुशी के मारे वो झूम उठता है। She also ran towards him and patted him with within the cage, और उसको केज में पैट करना, जैसे पीठ थपथपाना थोड़ा सा उसने किया नरेटर की वाइफ ने। क्वेश्चन फिफ्टीन है, animals also feel the pleasure of love and pains of separation. Support your answer और support your views by giving example from the text. अब ये मैंने एक ऐसा क्वेश्चन दिया जो काफ़ी कुछ कवर करेगा। ये लॉन्ग क्वेश्चन है एक्चुअल में कि कैसे कह सकते हैं कि जानवरों में ऐसी फीलिंग्स होती हैं, तो animals feel love as as well. ये बात तो हमें भी पता है कि जानवर भी प्यार फील करते हैं। तो though they can not speak, they express their love in their own way. चाहे वो बोल नहीं पाते लेकिन अपना प्यार तो वो शो करती हैं। तो being sensitive the animals also feel the pleasure of love and pains of separation. तो उनको भी देखो ये फीलिंग आती है, प्लेजर ऑफ लव, प्यार की फीलिंग और बिछड़ने का दुख। In the story the bond of love, the relationship between the bear and the author's wife proves it. And Bruno the bear was loved by the author's family. अब ये बात सबको पता है कि ब्रूनो को, जो कि एक बियर था, उसके ऑथर की फैमिली बहुत प्यार करती है and he was equally attach to them, वो भी उनको बहुत अटैच था, उनके साथ कनेक्टेड था। तो when he grows up in the author's family he sent away to a zoo. अब जब वो एक बार नरेटर के हाउस में थोड़ा सा बड़ा हो जाता है तो उसको एक जू में भेज दिया जाता है।
In the zoo Baba और Bruno looked sad and refused to eat. उसने जू में खाना पीना छोड़ दिया। And when the author's wife visited the zoo after a gap of three months, तो ही रिकॉग्नाइज्ड हर एंड एक्सप्रेस्ड, तो उसने रिकॉग्नाइज भी कर लिया और एक्सप्रेस किया अपना pleasure by standing on his head. तो thus we see that animals also respond to love and separation like human beings. तो ह्यूमन बींग्स की तरह उनमें ये दोनों फीलिंग्स होती हैं, प्यार वाली फीलिंग भी होती है और बिछड़ने का दुख भी वो महसूस करते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। इससे पहले इस चैप्टर की एक वीडियो दे चुका हूँ, लेकिन बच्चों ने डिमांड की कि क्या ये क्वेश्चन इनफ है, लेकिन ये क्वेश्चन I think so आपके लिए इनफ होने वाले हैं और आपका काम बहुत ईजी हो चुका है। वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में जाकर, और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को भी जरूर देखिएगा। So thank you very much and have very nice day.